फ्रेंड्स गुड इवनिंग आपके अपने इस यूट्यूब के चैनल में स्वागत है एक बार फिर से स्टेशन एंड प्लेसेस में। आज मैं वीडियो लेकर आया हूँ, वो झरेखापुर हॉल्ट का लेकर आया हूँ और आपको एक नई अपडेट देने आया हूँ झरेखापुर हॉल्ट से कि बहुत ही जल्द यहाँ पर भी तोड़कर एक नया स्टेशन बनाया जाएगा। और जैसा कि अभी ये हॉल्ट है और मान के चलिए यहाँ पर जो नया स्टेशन बनाया जाएगा वो 103 नंबर पे बनाया जाएगा और ये 102 नंबर बना हुआ है अभी। और जैसा कि मैंने आपसे लगभग तीन या चार महीने पहले भी वीडियो बनाया था, उसमें मैंने आपको दिखाया था और ये बात रखी थी कि झरेखापुर रेलवे स्टेशन को भी स्टेशन ही रहने देना चाहिए, हॉल्ट नहीं रहना चाहिए, हॉल्ट हटा देना चाहिए, क्योंकि ट्रेनों के क्रॉसिंग के लिए झरेखापुर रेलवे स्टेशन का होना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि सीधे सीतापुर से ट्रेन चलकर हरगांव जाती है, वहाँ पर क्रॉस होगा आने वाले समय में जब ट्रेनों का ट्रैफिक बढ़ेगा तो बहुत ही ज़्यादा समय लगेगा, जिससे यात्रियों की फजीहत तो होगी, ट्रेन में ईंधन की खपत अलग होगी और समय की बर्बादी अलग होगी। तो चलिए फ्रेंड्स, आपको इसी क्रम में मैं आपको झरेखापुर हॉल्ट का थोड़ा सा व्यू देता हूँ और दिखाता हूँ कैसे क्या होगा। तो फ्रेंड्स मेरे संग बने रहिएगा।
ये है झरेखापुर हॉल्ट, लखीमपुर की दिशा में जाता हुआ रूट, और ये खड़ंजा जो बिछा हुआ है, कभी यहाँ पर ट्रैक हुआ करता था इस खड़ंजे पर जहाँ पर मैं चल रहा हूँ, और इधर दिशा में जहाँ पे मेन लाइन थी तो वहाँ पर ट्रैक, ये सिंगल ट्रैक डाल दिया गया है। और यहाँ से लखनऊ 102 किलोमीटर है तो जो स्टेशन पर लोग हैं, वर्कर्स काम कर रहे हैं, उनका कहना है ये 102 नंबर है, और यहाँ से आधा किलोमीटर आगे 103 नंबर शुरू हो जाएगा, यानी कि जो खंबा नंबर है वो 102 कुछ है, 102 5 या 6, तो आगे बढ़कर आधा किलोमीटर की दूरी पर हरगांव की दिशा में, यानी कि लखीमपुर की दिशा में 103 आ जाएगा। यहाँ पर देखिएगा कितना छोटा सा टीन शेड है। तो इस हॉल्ट पर तीन ट्रैक रहेंगे, यानी कि स्टेशन बनने पर मेन लाइन तो रहेगी जो ये ट्रैक बिछा हुआ है, और जहाँ पर मैं चल रहा हूँ, जहाँ पर ये खड़ंजा है, पहले कभी ट्रैक हुआ करता था, दोबारा इस खड़ंजे को तोड़ा जाएगा, फिर यहाँ पर एक और ट्रैक बिछाया जाएगा, और एक दाएँ दिशा में जो ये छोटा सा पोल लगा हुआ है, एक इधर भी ट्रैक बिछाया जाएगा। तो इस तरह से तीन ट्रैक हो जाएँगे, दो प्लेटफॉर्म हो जाएँगे। तो फ्रेंड्स यहाँ पर इधर सामने देखिएगा, ये जो नींव खोदी गई है, आप खुद समझ सकते हैं कि जहाँ पर ट्रैक बिछाया जाएगा उसके काफी दूर पर नींव बनाई गई है और क्रॉस बार भी लगाए जाएँगे। तो आप इस नींव को देख सकते हैं। अभी आपको एक और हम स्टेशन पर भी नींव दिखाते हैं और इसके आगे चलकर भी नींव दिखाते हैं।
जहाँ से आपको मालूम पड़ जाएगा कि यहाँ पर भी अब स्टेशन बनने वाला है। तो इस स्टेशन पर ये जो यहाँ पर मजदूर काम कर रहे हैं, इन्होंने ही ऐसा बताया कि यहाँ पर स्टेशन रहेगा और तीन ट्रैक रहेंगे और स्टेशन यहाँ से थोड़ी सी दूर पर लखीमपुर की दिशा में बनाया जाएगा। तो देखिए फ्रेंड्स, जो नींव खोदने का काम कर रहे हैं यहाँ पर मजदूर, वो यहाँ पर अपना डेरा डाले हुए हैं और आपको हम अभी दिखाते हैं। ये देखिए, ये वो खांचा था जिसमें मसाला भर के पोल के बराबर इतना हिस्सा छोड़ देते थे, बाकी चारों तरफ़ कंक्रीट बिछा देते थे। ये सीतापुर की दिशा है, झरेखापुर हॉल्ट से आप देख सकते हैं। मैं दूसरे छोर पे आ गया हूँ और एक नींव का हिस्सा ये भी देखिएगा फ्रेंड्स। तो काफी स्पेस है अभी, तीसरा ट्रैक जब डाला जाएगा यहीं पे नींव के पहले वो तीसरा ट्रैक रहेगा। और एक ये देखिए, ये देखिए क्रॉस बार के लिए यहाँ पर भी एक नींव खोदी गई है, तो आप अंदाजा लगा सकते हैं। तो इस बीच में यहाँ पर जो खड़ंजा लगा है तो यहाँ पर एक ट्रैक बिछाया जाएगा, तो इस तरह से कुल तीन ट्रैक रहेंगे। तो बहुत बड़ी खबर है कि झरेखापुर हॉल्ट स्टेशन बनेगा, जैसा कि मीटर गेज के समय में स्टेशन हुआ करता था। तो कैसा लगा वीडियो आप लोगों को फ्रेंड्स, कमेंट्स करके बताइएगा, लाइक कीजिएगा, कमेंट्स कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, दुआओं में याद रखिएगा। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। फिर अगले वीडियो में मिलेंगे, तब तक के लिए फ्रेंड्स अपना ख्याल रखिएगा। नए सिरे से जब ये स्टेशन बनेगा तो फिर से आपको अपडेट दूंगा। तब तक के लिए जय हिंद।